मुंह में घुल जाने वाले एकदम सॉफ्ट नरम मुलायम दही वड़ा की रेसिपी आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ। होली पर दही बड़े ना बनाया जाए ऐसा तो हो ही नहीं सकता। एक ही बार में आपसे इतने परफेक्ट दही वड़ा बनेंगे कि आपको खुद से यकीन नहीं होगा कि ये आपने पहली बार में बनाकर तैयार किए हैं। तो नमस्ते फ्रेंड्स, Narmada Tasty Food में आपका बहुत बहुत स्वागत है। चलिए शुरू करते हैं इन्हें बनाना। इन्हें बनाने के लिए सबसे पहले हमें दालें चाहिए। तो ये मैंने ली है 1 कप मूंग की दाल और 1 कप ही मैंने ली है उड़द की दाल। दोनों दालें हमें बराबर ही लेना है और इनको हमें 4 से 5 घंटे के लिए भिगो देना है। इसी मेजरिंग कप से मैंने ये दालें ली हुई हैं। दालें बहुत अच्छे से फूल चुकी हैं। चाहे तो आप इन्हें ओवरनाइट के लिए भी भिगो सकती हैं। दाल को भिगोने से पहले हमें 2 से 3 बार अच्छे से वॉश कर लेना है। मैंने इनको अच्छे से वॉश कर लिया था, फिर उसके बाद इनको मैंने भिगो दिया था। और ये देखिए दाल बहुत अच्छे से फूल चुकी है और उड़द की दाल भी काफ़ी अच्छे से फूल चुकी है। अब हम इन्हें 2 से 3 बार अच्छे से वॉश करेंगे और सारा पानी जो है इनका निकाल देंगे। और दाल को मैंने 2 से 3 बार अच्छे से वॉश कर लिया है। सारा पानी हमें दाल का निकाल देना है। और उसके बाद हम ग्राइंडर जार लेंगे और उसमें हम सबसे पहले डालेंगे मूंग की दाल। आप चाहें तो दोनों दाल को मिक्स करके भी पीस सकते हैं, लेकिन मैं पहले मूंग की दाल को पीस रही हूँ। तो इसमें हम एक बार में जितनी अच्छे से दाल पीस सकते हैं उतनी दाल हम इसमें डाल देंगे। और दाल डालने के बाद आपको ध्यान रखना है पानी बहुत ही कम इसमें ऐड करें। दाल को जब भी आप पीसें तब दाल को रेगुलर चलाते हुए बिल्कुल ना पीसें, पहले थोड़ा सा पीसें फिर रुक जाएं और फिर दाल को चेक करें। अगर आपको लगे कि उसमें पानी ऐड करना है तो थोड़ा सा ऐड कर दीजिए। और इसी तरह से हमें दाल को पीसकर तैयार करना है। बड़ा बनाने के लिए दाल में बहुत ही कम पानी का यूज़ होता है, तभी बड़े जो हमारे बहुत ही टेस्टी बनते हैं, एकदम सॉफ्ट बनते हैं और उन्हें बनाने में हमें किसी भी तरह की कोई दिक्कत नहीं आती है। आप देख सकते हैं इस तरह की दाल हमें पीसना है। मैंने बहुत ही कम पानी का इसमें यूज़ किया है। आप देख सकते हैं इस तरह की कंसिस्टेंसी हमें दाल की रखनी है। और जब दाल हमारी पीसकर तैयार हो जाए तब हमें दाल को अच्छे से मिक्स कर देना है। इतनी दाल पीसने में मैंने आधा कप पानी का यूज़ किया है, तो पानी हमें बहुत ही कम इसमें डालना है। और अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। और जब हम स्पून से एक बार मिक्स कर देंगे फिर दाल को हमें हाथ से ही फेंटना है बहुत ही अच्छे तरीके से। रेगुलर आपको चलाते हुए एक ही डायरेक्शन में इसे फेंटना है।
और कम से कम आप इसे 10 मिनट के लिए फेंटें, तभी जो दही बड़े बनेंगे वो बहुत ही टेस्टी बनेंगे, एकदम सॉफ्ट बनेंगे, मुंह में घुल जाने वाले बनेंगे। आप इसे एक बार मेरे तरीके से बनाइएगा, आपके दही बड़े जो एक ही बार में इतने टेस्टी बनेंगे कि आप उन्हें हर बार ऐसे ही बनाना चाहेंगे। तो ये देख सकते हैं आप, मैंने इसे एक ही डायरेक्शन में रेगुलर चलाते हुए फेंट के तैयार किया है। इसी तरह से हम दाल को फेंटेंगे। जैसे जैसे दाल को हम फेंटते जाएंगे वैसे वैसे दाल का कलर जो है चेंज होता जाएगा और दाल जो है डबल होती जाएगी। ये देखिए, इस तरह से 10 मिनट के लिए आपको इसे फेंटना है। दाल मैंने अच्छे से फेंट ली है। तो दाल जब अच्छे से फेंट जाएगी तब आपको कैसे पता लगेगा, तो उसके लिए आप एक कटोरी में पानी लीजिए और उसमें थोड़ी सी दाल डाल कर देखिए। अगर दाल पानी के ऊपर इस तरह से तैरती है तो दाल बिल्कुल परफेक्ट है। एकदम सॉफ्ट बड़ा बनाने के लिए हमें इस तरह से ही बैटर को तैयार करना है। इसके बाद हम इसमें क्रश किया हुआ थोड़ा सा अदरक ऐड करेंगे, 2 से 3 बारीक कटी हुई हरी मिर्च, आधा चम्मच हम इसमें नमक डाल देंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे, इससे बड़ा जो है बहुत ही टेस्टी बनते हैं। और इसके बाद ये देखिए, मैं आपको दो तरह से बड़े बनाना बताऊंगी। जिन लोगों को ऑयल बहुत ही कम पसंद है उनके लिए तो ये बिल्कुल बेस्ट ऑप्शन है। अब आपको करना क्या है, इसमें थोड़ा सा बैटर में 1/4 की समथिंग डाल दीजिए खाने वाला सोडा, जो कि हर किसी के घर में यूज़ होता है। और बस अच्छे से मिक्स कर दीजिए। और इसके बाद इस तरह से इडली मोल्ड लीजिए, थोड़ा सा ऑयल या घी से इनको ग्रीस कर दीजिए। आधे से 1 चम्मच ऑयल में ही ये बनकर तैयार हो जाएंगे। और इस तरह से बैटर को इसमें फिल कर दीजिए, थोड़ा सा इनको टैप कर दीजिए। पानी मैंने पहले ही बॉईल करने के लिए रख दिया था। पानी में जब अच्छे से उबाल आ जाए तब आप इन्हें सेट कर दीजिए और 10 से 12 मिनट में ही इनको चेक कर लीजिए। तो ये देखिए, बहुत ही टेस्टी और एकदम सॉफ्ट बड़े बनकर तैयार है, वो भी बहुत ही कम टाइम में और बहुत ही कम ऑयल में। आधे से 1 चम्मच ऑयल में ही ये बनकर तैयार हो जाते हैं। और फ्रेंड्स, ये भी बड़ा उसी तरीके से टेस्टी लगते हैं जैसे हम फ्राई करके बड़े बनाते हैं। तो आप देख सकते हैं कितने अच्छे से ये सॉफ्ट हुए हैं। ये देखिए, बिल्कुल परफेक्ट। और चलिए अब हम दूसरे तरीके से भी बड़े बना लेते हैं। तो इसके लिए ऑयल को हमें गरम करना है, हल्का गरम ही करना है, एकदम हाई गरम बिल्कुल नहीं करना है। और इसके बाद गैस को हमें लो कर देना है। लो फ्लेम करते हुए बड़े हमें इस तरह से हाथ से बना लेना है। हाथ से ही मुझे ज़्यादा इजी लगती है तो मैं फिर इन्हें हाथ से ही बनाना पसंद करती हूँ। बस इस तरह से बड़े आपको जितने भी साइज़ की चाहिए, मैंने जो बनाए हैं वो मीडियम साइज़ के बनाए हैं। अगर आप चाहें तो थोड़े से इनसे बड़े भी बना सकते हैं। तो बस इस तरह से हम बड़े बना देंगे। और आप देख सकते हैं आधा एक मिनट बाद इनको आप इस तरह से थोड़ा सा हल्के हाथों से इस तरह से उलट दीजिए। ये देखिए, एक साइड से हल्का सा इनका कलर चेंज हुआ है तो मैंने इनको उलट दिया है। देखने समझ में आ रहा है कि ये बड़ा कितने सॉफ्ट बने हैं, एकदम फूले बन रहे हैं, क्योंकि दाल को हमने अच्छे से फेंट लिया था। जब हम दाल को अच्छे से फेंट लेते हैं तो इसी तरह से बड़ा बनकर तैयार होते हैं। बहुत ही प्यारा सा इनमें कलर आ चुका है। इनसे ज़्यादा डार्क हम इन्हें अब नहीं करेंगे। इसी तरह से हम और भी बड़ा बनाकर तैयार करेंगे। आधा से 1 मिनट बाद इनको इस तरह से उलट दीजिए ताकि सभी जगह से इनका कलर एक समान आए और अच्छे से ये गोल्डन ब्राउन हो जाएं। आप देख सकते हैं बहुत ही प्यारा इनमें कलर आ चुका है। इससे ज़्यादा डार्क हम इन्हें नहीं करेंगे, नहीं तो बड़ा जो है सर्व करने में फिर ज़्यादा अच्छे नहीं लगते हैं। तो ये देखिए सभी बड़ा मैंने बनाकर तैयार कर लिए हैं। आप देख सकते हैं एकदम सॉफ्ट स्पंजी बड़े बनकर तैयार हुए हैं। तो ये देखिए, चलिए अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। तो इसके लिए हमें हल्का गुनगुना पानी चाहिए, ज़्यादा गर्म पानी नहीं लेना है, हल्का सा गर्म लेना है। उसमें 2 पिंच के करीब हींग डालना है, आधा चम्मच इसमें डाल देना है नमक, अच्छे से मिला देना है और उसके बाद ये बड़ा हमें इसमें डाल देना है। अगर आप इन्हें तुरंत ही खाना चाहते हैं तो इस तरह से इन्हें पानी में डाल दीजिए। 10 से 15 मिनट के बाद इनको निकाल लीजिए और हल्के हाथों से इन्हें निचोड़ लीजिए। और अगर आप इन्हें 1 से 2 दिन के लिए रखना चाहते हैं तो फिर बगैर पानी में सोक किए हुए इन्हें ऐसे ही फ्रीज में रख दें और उसके बाद इन्हें पानी में डाल दीजिए और उसके बाद इनको सर्व कर लीजिए। और अब हम दही वड़ा के लिए चाट वाला दही तैयार करते हैं। तो इसके लिए हम इसमें थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे, हल्का सा काला नमक ऐड करेंगे, 2 चम्मच पिसी हुई चीनी ऐड करेंगे, अच्छे से मिक्स कर देंगे। और चाट वाला दही बनाने के लिए हमें बिल्कुल भी खट्टा दही नहीं लेना है, इस बात का हमें ध्यान रखना है। और इसके बाद हम बड़ा को हल्के हाथों से इस तरह से ब्रश करेंगे और अब हम इन्हें सर्व कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम इनके ऊपर डालेंगे दही और उसके बाद हम इनमें ऐड करेंगे इमली और गुड़ की खट्टी मीठी चटनी। और ये देखिए, देखते देखते ही आपके मुंह में पानी आ जाएगा। ये इतनी ज़्यादा टेस्टी बने हैं, बहुत ही सॉफ्ट बने हैं। अब हम इनके ऊपर डालेंगे थोड़ी थोड़ी हरे धनिया और पुदीना की चटनी, भुनी हुई जीरे का पाउडर, थोड़ा सा चाट मसाला, थोड़ा सा रेड चिली पाउडर, चाहे तो इसमें थोड़ा सा काला नमक भी डाल सकते हैं। और इसके अलावा आपको जो भी चाट में पसंद हो वो आप इनमें ऐड कर सकते हैं। तो ये देखिए बहुत ही टेस्टी एकदम सॉफ्ट स्पंजी दही वड़ा हमारे बनकर तैयार हैं। और ये देखिए हल्की सी स्पून टच करते ही ये कैसे टूटने लगे हैं, बहुत ही सॉफ्ट बने हैं फ्रेंड्स, ये देखिए। और इसके बाद मैं आपको इडली मोल्ड में जो वड़ा बनाए थे उनको भी सर्व करना बताती हूँ। तो इन्हें भी आपको हल्के गर्म पानी में डाल देना है और उसके बाद सेम तरीके से इनको निचोड़ लेना है और बस इसके ऊपर थोड़ा थोड़ा दही डाल देना है, हल्की सी इमली और गुड़ की मीठी चटनी डाल देना है, हरे धनिया की चटनी डाल देना है, भुनी हुई जीरे का पाउडर, सेम वही तरीका करना है।
और फ्रेंड्स, अगर दही वड़ा की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके ज़रूर जाएं। अगर आप लाइक नहीं करोगे तो हमें कैसे पता लगेगा कि आपको हमारी बनाई हुई रेसिपी पसंद आई है। और अगर चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मिलते हैं, बाय बाय।